Hello friends, welcome to my channel learning with Veenal Sharma. I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Class UKG की हिंदी की वर्कशीट शेयर कर रही हूँ, जो कि Half Yearly Exam की प्रिपरेशन के लिए बच्चों के लिए बच्चों को हेल्पफुल होगी। Let's start the worksheet. Question number first है, स्वर्ण वर्ण लिखिए। स्वर लिखने हैं यहाँ पे, जो हमारे आ से शुरू होते हैं और अह तक जाते हैं। तो बच्चा लिख कर चुका है तो वहाँ पे यहाँ पे वो स्वर वर्ण लिखेगा, लाइक अ, आ, ई, ई, ए, इस तरीके से करता हुआ बच्चा आगे तक जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, अगला अक्षर लिखिए। अगला अक्षर लिखना है, आ के बाद क्या आता है? आ। अगला अक्षर मीन्स जो उसके बाद वाला अक्षर होगा। का के बाद खा, ई के बाद ई, चा, छा, झा, जा, झा, इया। ठीक है, तो झा के बाद क्या आएगा? इया। तो अगला अक्षर में इसके बाद वाला जो अक्षर है वो बच्चा लिखेगा। ठीक है, प्रश्न नंबर थ्री है, पहले वर्ण पर आ की मात्रा लगाओ। जो पहला वर्ण है शब्द का, उस पे आ की मात्रा लगाकर शब्द पूरा करना है। पहला वर्ण है, पहला शब्द है ग, ज, र। तो गा पे हम आ की मात्रा लगाएंगे तो क्या बना? गाजर। च, द, र। तो चा पे आ की मात्रा लगानी है, लगा के क्या बना? चा, दर, चादर। ठीक है, आ पे आ की मात्रा आज, ऐसी पायल, पाठ, बोल बोल के कराना है। ठीक है, प्रश्न नंबर फोर है, वर्ण को जोड़कर शब्द बनाइए। वर्ण दिए हुए हैं, उनको जोड़ना है और एक नया शब्द बनाना है। जैसे ब र ग द, क्या बना? ब र ग द, बरगद। ऐसी क ट ह ल, कटहल। ऐसी ब स बस, थ र म स थर्मस, आ आ ज आ, क्या बना? आ जा। ऐसी स म आ च आर, समाचार। आ की मात्रा जोड़ के यहाँ पे शब्द बनाना है, है ना। बटन, बटन। ठीक है, I hope आपको समझ में आया होगा कि क्वेश्चन नंबर फोर्थ कैसे कराना है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, देखते हैं, दिए गए चित्रों के नाम लिखिए। जो यहाँ पे चित्र बनाए हुए हैं उनको पहचानना है और उनके नाम लिखने हैं। जैसे पहला चित्र है खटमल, तो क्या आएगा यहाँ पे? ख ट म ल, खटमल। ठीक है, ये क्या है? बर्तन। ब र त न, बर्तन। ये क्या हो रहा है? ये क्या है? हवन। ह व न, हवन। ये किसका चित्र है? कमल। क म ल, कमल। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, चित्र देखकर सही अक्षर पर गोला लगाइए। चित्र देखना है और जो उसके, जो उसका इनिशियल साउंड है, पहला ध्वनि है, पहली ध्वनि है, उस ध्वनि को पहचान कर उस ध्वनि पे, उस ध्वनि से के वर्ण पर गोला लगाना है। ठीक है, ये क्या है? ये है अमरूद। अमरूद तो अ, अ तो हम किस पे गोला लगाएंगे? आ पे। ये किसका चित्र है? चरखा। च। ये क्या है? घर। ये तलवार। ये गा से गमला। ठीक है, नेक्स्ट है इ की मात्रा लगाकर सही शब्द बनाइए। अभी यहाँ पे हमें इ की मात्रा लगानी है सही जगह, सही शब्द की, सही वर्ण के ऊपर, और एक नया शब्द बनाना है। जैसे क्या लिखा है, पहले हम इसको पढ़ेंगे। शकार, शकार। तो क्या बनेगा यहाँ पे? क्या बनेगा? She car, शिकार। ये क्या बनेगा? त की या, तकिया। ये बनेगा गी रा। ये क्या है? कसान। क्या बनेगा ये? किसान। ये बछा, बछा नहीं बिछा, बि छा। हम कोई भी चीज़ बिछाते हैं, जैसे चादर बिछाते हैं या जिस किसी चीज़ को बिछाने के लिए आप यूज़ कर रहे हो कि इसको बिछाओ, उसका आप यूज़ कर सकते हैं, है ना। क्वेश्चन नंबर एट है, वर्णों का प्रयोग करके शब्द बनाइए। अब यहाँ पे कुछ वर्ण दिए हुए हैं, उनका प्रयोग करके आप शब्द बनाइए। शब्द वो दो अक्षर के भी बना सकता है, तीन अक्षर के भी बना सकता है, चार के भी बना सकता है और मात्राओं का भी प्रयोग कर सकता है बच्चा। अब उसको जो याद आ रहा है, जिसमें उसको अच्छे से लर्न है, वो उसका का प्रयोग करके वो शब्द बना सकता है। जैसे का से क्या बनेगा, देखिए का से बहुत बन जाएंगे। का से कल बन जाएगा, का से काल बन जाएगा, का से कलम बन जाएगा, का से कागज बन जाएगा, का से कोरा बन जाएगा, तो बहुत सारे बन जाएंगे। ऐसी आ से, आ से आ से आम, आ से आजा, है ना। ऐसी रा से रथ, रा से रस्सी, है ना। बा से क्या बनेगा? बा से बस, बा से बाजा, बा से भजन, है ना। ऐसी घा से क्या बनेगा? घा से घर, घा से घड़ा, है ना। और टा से क्या बनेगा? टा से टमाटर। तो जो बच्चे को याद है वो बच्चा शब्द यहाँ पे उनको लिख देगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एक वचन से बहुवचन बनाइए। एक वचन से बहुवचन मीन्स एक से अनेक, ठीक है। ताला का क्या बनेगा? ताले। लड़का का लड़के। कलम कलमे, यानी कि हम किसी भी एक चीज़ को जब बहुत सारी चीज़ों में चेंज कर देते हैं उसको हम बहुवचन बोलते हैं। पौधा का पौधे, किताब का किताबें। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन बच्चा करेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है, विलोम शब्द लिखिए। विलोम शब्द होते हैं अपोजिट, यानी कि किसी भी चीज़ का उल्टा लिखना। जैसे रात का क्या होगा? दिन, है ना। काला का सफ़ेद, ऊपर नीचे, पतला मोटा, ठंडा गर्म, आगे पीछे। तो इस तरीके से ये वर्कशीट UKG क्लास की यहाँ पे फिनिश होती है। I hope आपको समझ में आया होगा कि बच्चों को कैसे करानी है, कैसे प्रैक्टिस करानी है इस वर्कशीट की। और अगर आपको मेरी ये वर्कशीट अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye.